Everyone, welcome back to my YouTube channel the Bengal trader. चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक होने वाला है कि कल हम किस तरह से bank nifty को ट्रेड कर सकते हैं। nifty का भी मैं बात कर दूंगा आखिरी में वीडियो का, तो वीडियो को पूरा देखिए। कल का सेशन कैसा होगा हम पूरा जानेंगे और कल कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट होगा जिससे हम ट्रेड करके अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं, ठीक है। एक बात याद रखिए, मंडे के सेशन में जब मार्केट का मूड अच्छा होता है तो वो टानता है और पूरा हफ्ता वो वॉलेटाइल या फिर ऊपर टानेगा या नीचे या साइडवेज, मतलब रेंज थोड़ा बड़ा रहता है, ठीक है। आज का कैंडल को देख के ही हमें समझ में आ रहा है कि ये हफ्ता अच्छा खासा ट्रेडर्स के लिए बोथ साइड पैसा कमाने के लिए बढ़िया हफ्ता है, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल रिकैप यही है, मार्केट गैप डाउन खुला, खुलते ही बाइंग प्रेशर ऐसा आया, एकदम टॉप में जाके क्लोज किया और थोड़ा सा नीचे सेलिंग आया था, प्रॉफिट बुकिंग होगा शायद, वहां पे जाके क्लोज किया है, ठीक है। हमें क्लियरली आज का कैंडल में दिख रहा है। आज bank nifty को सारे बैंक्स लगभग लगभग ठीक है टाना है, लेकिन रिलायंस ने एक्स्ट्राऑर्डिनरी मूव दिया, इसलिए nifty इतना बड़ा टाना है। तो मैं वो nifty का बाद में बात कर रहा हूँ, ठीक है। पहले bank nifty देख लेते हैं। डे कैंडल में हमारे लिए फिर इंपॉर्टेंट कौन सा चीज हो रहा है, एकदम सिंपल प्राइस एक्शन वाइज ये लेवल्स, जो कि है हमारा 42,740, बहुत इंपॉर्टेंट लेवल्स होने वाला है डेली कैंडल वाइज ये लेवल्स। और अपर लेवल्स क्या है वो हम पहले वन आवर चार्ट पे एक बार देख लेते हैं। देखिए, मैंने कल आप लोगों को 15 मिनट चार्ट पे ये बोला था कि कैंडल क्लोजिंग इंपॉर्टेंट है ये लेवल के नीचे। मैंने बताया था कि नहीं बताया था, आप एक बार जाके लास्ट वीडियो देख लीजिए कि इसके नीचे एक कैंडल क्लोज होना चाहिए। आप देखिए गैप डाउन तो खुला, लेकिन कितना भयंकर बाइंग प्रेशर आया और डायरेक्ट इस लेवल के ऊपर फिर से जाके क्लोज किया। फिर यहाँ पे प्राइस एक्शन बना के यहाँ पे ब्रेकआउट मिला और एक अच्छा खासा हमें रैली देखने को मिला है। एकदम simple price action wise logic है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। कुछ लोग ट्रेंड लाइन पे ट्रेड करते हैं तो यहाँ पे भी हमें क्लियरली एक ट्रेंड लाइन दिख रहा है, यहाँ पे ब्रेकआउट मिला है और अच्छा खासा हमें अपमूव देखने को मिला है। लगभग लगभग हो गया हमारा यहाँ से 200 पॉइंट, जो कि एक ऑप्शन ट्रेडर के लिए मोर देन एनफ है, ठीक है। ये हो गया रिकैप। अब हम कल किस तरह से ट्रेड कर सकते हैं, एक बार वन आवर का टाइम फ्रेम देख लीजिए, आपको बढ़िया एक अच्छा नॉलेज आ जाएगा वन आवर का टाइम फ्रेम में। ये ट्रेंड लाइन अभी हमारे लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। देख के ही हमें अच्छा लग रहा है ये ट्रेंड लाइन, ठीक है। ये ट्रेंड लाइन हमारे लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो हम कल किस तरह से bank nifty को ट्रेड कर सकते हैं, पहले ये लाइन को मैं हटा देता हूँ। देखिए वन आवर पे आपको एक पैटर्न दिख रहा है, अगर ये कंप्लीट हो जाता है पैटर्न तो डबल टॉप और एम दोनों हो जाएगा। तो इसके लिए 42,740 के नीचे आना जरूरी है और 15 मिनट का एक कैंडल क्लोजिंग इंपॉर्टेंट है। तो हम इतना तो समझिए, कल अगर मार्केट मानिए गैप डाउन खुलता है या फ्लैट खुल के नीचे आता है, वेट कीजिए, हड़बड़ी मत कीजिए। 42,740 के सामने आप देखिए, अगर कोई इस तरह का हैमर कैंडल बनता है, जो क्योंकि मैंने आपको ये भी बोला था बाइंग ट्रेंड मार्केट में गैप डाउन हमेशा एक बाइंग अपॉर्चुनिटी होता है, ठीक है।
इनकेस अगर कल फ्लैट ओपन होकर नीचे आता है, आने दीजिए। आने के बाद अगर 42,740 के आजू बाजू में यहाँ पे कोई हैमर कैंडल बनता है आज की तरह, तो उसी के नीचे एसएल लगा के आप फिर से इस ट्रेंड लाइन तक का एक टारगेट ले सकते हैं। ये ट्रेंड लाइन को अच्छी तरीके से अपने चार्ट पे बना लीजिए, ठीक है। इसको मैं थोड़ा एडजस्ट कर लेता हूँ, लीजिए अभी ये अच्छा तरीके से अपने चार्ट पे आप ड्रॉ कर लीजिए, ठीक है। तो क्या बोला, अगर फ्लैट खुल के नीचे आता है वेट कीजिए, यहाँ पे कोई हैमर कैंडल बनता है या फिर यहाँ पे कोई डब्ल्यू या फिर कुछ अच्छा बुलिश कैंडल बनता है, तो आप उसके ऊपर ट्रेड लेके ट्रेंड लाइन तक टारगेट ले सकते हैं। इनकेस मानिए फ्लैट खुलता है, खुल के नीचे आता है, यहाँ पे रुक जाता है, रुकने के बाद अगर 42,740 को ब्रेक करता है, हम तुरंत वहां पे सेल कर देंगे। अगर रुक के ब्रेक करता है, एक सेकेंड, अगर रुक के ब्रेक करता है हम वहां पे तुरंत सेल कर देंगे। सारे सिचुएशंस और कंडीशंस को थोड़ा ध्यान से समझ लीजिए। मानिए फ्लैट खुल के नीचे आता है, आके यहाँ पे रुक जाता है एक घंटा, आधा घंटा, डेढ़ घंटा, जितना रुकेगा उतना अच्छा, और जैसे ही ब्रेक करेगा हम वहां पे कैंडल क्लोजिंग का वेट नहीं करेंगे। अगर रुक के ब्रेक करता है तो वहां पे हम तुरंत सेल कर देंगे और हम टारगेट कहीं ना कहीं ये गैप तक ले लेंगे, जो कि है राउंड नंबर भी है 42,500 का, ठीक है। ये गैप तक हो गया बात। अगर रुक के ब्रेक करता है, इनकेस अगर रुक के नहीं ब्रेक करता है, मतलब मानिए सीधा आके ब्रेक कर रहा है, तो वेट कीजिए। अगर कैंडल क्लोजिंग इसके नीचे मिलता है और उसके नीचे जैसे निकलेगा तो भी हम यहाँ पे शॉर्ट कर सकते हैं, लेकिन आधा क्वांटिटी कीजिएगा क्योंकि बहुत सारा ये रास्ता कवर करके आ रहा होगा, तो हाफ क्वांटिटी से ट्रेड कीजिए। डे लो का डे हाई का ऐसे लगाइए या वन टू टू का टारगेट, और ये गैप तक का आप टारगेट ले सकते हैं। फुल क्वांटिटी जब ऐसे रिटेस्ट करके आएगा तब आप यहाँ पे सेल कर सकते हैं। सिंपल प्राइस एक्शन समझ गए ना कि अगर रुक के ब्रेक कर रहा है तो कैंडल, रुक के ब्रेक कर रहा है तो कैंडल क्लोजिंग इंपॉर्टेंट नहीं है। इनकेस अगर ना रुक के डायरेक्ट आ रहा है तो कैंडल क्लोजिंग इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं कि ना रुक के डायरेक्ट आ रहा है और इसके नीचे जैसे निकला आप शॉर्ट कर दिए, ऐसा नहीं होगा। अगर मानिए यहाँ पे आधा घंटा एक घंटा रुक गया फिर ब्रेक कर रहा है तो आप डायरेक्ट ले सकते हैं, वरना यहाँ पे आपको एक कैंडल क्लोजिंग चाहिए ही चाहिए। इनकेस अगर माने यहाँ पे आके कोई रेंज बना बना के ऊपर भी जा रहा है तो भी आप ऊपर का एक छोटा मोटा ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। चलिए अभी अगर बहुत बड़ा गैप डाउन ओपन हो जाता है तो मजा आएगा कल, क्योंकि देखिए हर रोज गैप डाउन ओपन होने के बाद बाइंग सिनेरियो नहीं आया आएगा। आज बायर ने ऊपर ले गया, ट्रेंड लाइन को फॉलो किया, फिर से एम पैटर्न बना के नीचे आ रहा है, तो कल अगर गैप डाउन ओपन हुआ तो आपको फटाक से बाइंग नहीं मिलेगा। आपको पता है क्या देखने को मिल सकता है। मानिए गैप डाउन ओपन हो रहा है 42,740 के सामने, तो बढ़िया सिनेरियो है, तो वेट कीजिए, रुकिए, आपको देखने को मिलेगा एक कैंडल इसके नीचे क्लोज हो गया है, तब आप उसके नीचे शॉर्ट कर सकते हैं, ठीक है। और इनकेस मानिए कि गैप डाउन ओपन डायरेक्ट 42,740 के नीचे हो रहा है, तो देखिए कि ये इसको रिटेस्ट करके आ रहा है कि नहीं। अगर रिटेस्ट करके इसका डे लो को ब्रेक कर रहा है तो आप यहाँ पे शॉर्ट कर सकते हैं। वीडियो को बार बार देख लीजिए आपको अगर परेशानी है, क्योंकि मैं हर एक सिचुएशंस को आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। आप पेन और कॉपी लेके बैठिए और फिर कल उसको मिला के देखिए, ठीक है। इनकेस अगर 42,740 के नीचे डायरेक्ट गैप डाउन खुलता है, टेस्ट करके नीचे आता है इसी लेवल को, तो हम जैसे ही डे लो ब्रेक करेगा शॉर्ट कर देंगे। इनकेस मानिए डायरेक्ट खुल के नीचे आ रहा है तो वेट कीजिए, हड़बड़ी मत कीजिए। आपको यही जो गैप वाला जोन है जो कि हमारा, मैं इसको ना एक बार आप लोगों के लिए प्रॉपर जोन बात देता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट जोन होने वाला है।
ये जो है हमारा, मान लीजिए 42,400 से लेके 480 तक, ये बहुत इंपॉर्टेंट जोन है। इनकेस अगर डायरेक्ट गैप डाउन खुल रहा है और नीचे आ रहा है तो वेट कीजिए, आपको इसी जोन से एक रिवर्सल देखने को मिलेगा। वो चाहे कुछ भी हो सकता है, या तो डब्ल्यू हो सकता है, या फिर आपको हैमर देखने को मिल सकता है, या फिर आपको मान लीजिए कि इसी जोन पे आके रुक गया, फिर रेंज बना के ऊपर जा रहा है, ये भी देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो हर एक सिचुएशन मैंने गैप डाउन और फ्लैट का आप लोगों के साथ डिस्कस कर लिया है, ठीक है। वेल, अभी हम डिस्कस कर लेते हैं गैप अप का या फ्लैट खुल के ऊपर जाने का। अगर मानिए फ्लैट खुलता है bank nifty और फ्लैट खुल के ऊपर जाता है तो जैसे ही ट्रेंड लाइन को ब्रेक करेगा, हमारे लिए फर्स्ट कंफर्मेशन हो गया कि ये अभी ऊपर के लिए फिर से रेडी हो रहा है। और सेकंड कंफर्मेशन कब होगा, जैसे ही लास्ट स्विंग को तोड़ेगा, जो कि है हमारा 41,320, माफ कीजिएगा 300 41,340। जैसे ही फ्लैट खुल के ऊपर जाएगा, ट्रेंड लाइन तोड़ा फर्स्ट कंफर्मेशन, और जैसे 41,340 के ऊपर निकलेगा, इस बार हमें कैंडल क्लोजिंग नहीं चाहिए, जैसे इसको तोड़ेगा हमारा first target day high all time high के आजू बाजू में होगा, जो कि मान लीजिए 41,000, एक सेकेंड, हाँ मैंने शायद यहाँ पे कुछ गलती किया है, 43,000 होगा ये, 43,140 जी, 43,140। और all time high क्या है हमारा 43,000, एक सेकेंड मैं देख लेता हूँ एक बार फिर से, 350, अरे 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 ये क्या हो गया, sorry for the inconvenience. Okay, क्या डिस्कस कर लेते हैं हम लोग कि अगर मानिए कि कल फ्लैट ओपन होता है, फ्लैट ओपन होने के बाद अगर आप देखिए कि फ्लैट ओपन होके ये ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर रहा है bank nifty, तो हमारे लिए फर्स्ट कंफर्मेशन हो जाएगा कि जैसे ही ट्रेंड लाइन ब्रेक करेगा हम वहाँ पे बाई कॉल के लिए एक्टिवेट हो जाएंगे, यहाँ पे रेडी हो जाएंगे। और जैसे 43,140 के ऊपर निकलेगा, जैसे निकलेगा हम यहाँ पे कैंडल क्लोजिंग का वेट नहीं करेंगे, हम तुरंत लॉन्ग कर देंगे, डे लो या फिर लास्ट स्विंग का एसएल लगाएंगे। टारगेट कहीं ना कहीं 350 या फिर 20-30 पॉइंट नीचे 200 पॉइंट का टारगेट हम इजीली अचीव कर सकते हैं, ठीक है। ये मैंने बहुत बोल दिया आपको फ्लैट ओपन होके ऊपर जाने का, हमने डिस्कस कर लिया फ्लैट ओपन होके नीचे जाने का और गैप डाउन खुलने का। अभी गैप अप खुलता है तो मान लीजिए अगर गैप अप खुल जाता है, कहाँ पे गैप अप खुल रहा है ये इंपॉर्टेंट है। मानिए अगर गैप अप खुलता है 43,140 के ऊपर तो आप वहां पे एक बार लॉन्ग कर सकते हैं। अगर दो मिनट इसके ऊपर सस्टेन कर गया, दो मिनट या पांच मिनट मान लीजिए इसके ऊपर सस्टेन कर गया, फाइव मिनट का कैंडल तो आपको हमेशा देखना ही है, देखना ही है। अगर मानिए फाइव मिनट का कैंडल बना दिया और उसके बाद जैसे उसका हाई को ब्रेक कर रहा है, आप वहां पे एक ट्रेड ले सकते हैं। उसका जैसे ही हाई ब्रेक होगा आप फाइव मिनट के कैंडल के लो को एसएल लगाइए और 350 तक का टारगेट लीजिए। इनकेस मानिए कि ये 43 140 के ऊपर खुला लेकिन सस्टेन नहीं कर पा रहा, नीचे आ रहा है, तो आप डे हाई को एसएल लगाइए और ये जब नीचे आएगा तो आप ये मान लीजिए कि ये एक बार फिर से 42 740 को टेस्ट करने आएगा। सारे सिचुएशंस को अच्छी तरह से समझ लीजिए, अगर गैप अप खुल के नीचे आ रहा है ना तो ये ये सारे लेवल्स को तोड़ने वाला है, क्योंकि इसका सेंटिमेंट अभी नीचे की तरफ आ जाएगा। और इनकेस मानिए बहुत बड़ा गैप अप खुल गया तो वेट करने के अलावा हमें, हमारे पास कुछ नहीं है, क्योंकि ये all time high के पास है, तो रेंज बना के जिस तरफ भी जाएगा हम उस तरफ का ट्रेड लेंगे, ठीक है। तो bank nifty का ये था एनालिसिस, एकदम सिंपल वे में समझा दिया, पाँच से छह सिचुएशंस आप लोगों के साथ डिस्कस कर दिया। इसके बाहर का सिलेबस का कुछ आता नहीं है, अगर आता है तो वो ट्रेडिंग का बिल्कुल भी सूटेबल नहीं है, ठीक है। अभी एक बार nifty देख लेते हैं। देखिए nifty के पास मैंने आप लोगों को बताया था कल ही लास्ट ट्रेड, लास्ट वीडियो में ही मैं आपको बताया था कि nifty ने जिस तरह से क्लोजिंग दिया है उसके पास एक और चांस है all time high के पास जाने का। और मैंने आप लोगों को ये लेवल्स दिया था कि इसके नीचे जैसे nifty क्लोज करेगा हम वीक हो जाएंगे। आप 15 मिनट के कैंडल पे देखेंगे इसके नीचे nifty ने क्लोज ही नहीं किया, इसके नीचे क्लोज ही नहीं किया। अगर क्लोज करता तो हम नीचे का ट्रेड ले लेते, इसके नीचे क्लोज नहीं किया, डायरेक्ट मतलब नीचे तो खुला लेकिन वहां से डायरेक्ट क्या प्रेशर दिया रिलायंस ने, बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी मूव दिया है और उसने अकेला nifty को ऊपर की तरफ ले गए, ठीक है। तो nifty के लिए अभी हमारे लिए ये all time high जो आज बना है ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, जो कि है 18,615। ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है all time high nifty का। और हम इस बार ये लो को नहीं देखेंगे, हम इसी लो को देखेंगे। क्यों? क्योंकि ये लेवल इंपॉर्टेंट है। ओपनिंग प्राइस थोड़ा अलग इंडिकेट करता है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट लेवल एक है। यहाँ पे रेजिस्टेंस था, यहाँ पे सपोर्ट है, मैं इसी को सपोर्ट मानूंगा क्योंकि यहाँ पे ओपन हुआ है, ठीक है। ये थोड़ा एडवांस टॉपिक्स है, ये कभी और किसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। ये लेवल क्या है, 18,440 का। ये बड़ा एक रेंज है nifty का आने वाले वीक के लिए। अगर मानिए nifty कल आपको फ्लैट खुलता है, फ्लैट खुल के ऊपर जाता है, वेट कीजिए, हर बारी मत कीजिए। ऊपर जाके अगर एक कैंडल क्लोज करता है तो ही हमें एक प्राइस एक्शन मिलेगा। इस nifty में हमें कैंडल क्लोजिंग चाहिए। हर एक चीज का ऑपोजिट सिनेरियोज होता है। bank nifty में नहीं चाहिए लेकिन nifty में चाहिए। अब चाहिए तो चाहिए, अगर आप नहीं फॉलो करते उसको तो कभी ना कभी आप फंसेंगे, बुरा फंसेंगे। It's better to be, मतलब क्या बोलते हैं कि safe than to be sorry, okay. तो अगर फ्लैट खुल के ऊपर जाता है nifty 18,615 के ऊपर जैसे क्लोज करेगा, हम उसके ऊपर जैसे निकलेगा हम वहां पे एक लॉन्ग साइड का ट्रेड लेंगे, डे लो का या लास्ट स्विंग का ऐसे लगाएंगे और होल्ड करेंगे, इसको जाने देंगे जितना तक जाता है, जब तक हमें कोई एम पैटर्न या फिर रिवर्सल साइन नहीं मिलता है, ठीक है। अभी मानिए फ्लैट खुल के नीचे आ रहा है तो वेट कीजिए, हमें प्राइस एक्शन चाहिए नीचे की तरफ सेल करने के लिए। मानिए फ्लैट खुल के नीचे आता जा रहा है तो हम सेल नहीं कर सकते वहां पे, तभी आप 18,440 के आजू बाजू में बाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको सेल करना है तो फ्लैट खुल के नीचे आ रहा है, वेट कीजिए, कोई प्राइस एक्शन बना के तोड़ रहा है उस लास्ट स्विंग को, तो आप वहां पे सेल कर सकते हैं, ठीक है।
और इनकेस मानिए बहुत बड़ा गैप अप ओपन हो गया, सेम nifty भी all time high के ऊपर ओपन हो जाएगा, तो वहाँ पे कोई प्राइस एक्शन या रेंज के बाद हमें देखना होगा किस तरफ जा रहा है। और इनकेस अगर बहुत बड़ा गैप डाउन ओपन हो गया, बहुत बड़ा, तो nifty के पास भी एक और बाइंग अपॉर्चुनिटी आ जाएगा। अगर मान लीजिए 18,440 के नीचे डायरेक्ट खुल गया तो आपको देखने को मिलेगा nifty एक बार फिर से एक बार टान रहा है, शायद थोड़ी बहुत ऊपर जाके ये फिर से गिर जाए, लेकिन एक बार आपको टान जरूर देखने को मिलेगा। और इनकेस अगर छोटा मोटा गैप डाउन ओपन होता है तो वेट कीजिए, 18,440 के आजू बाजू आके अगर इस बार सेम bank nifty की तरह है, अगर 18,440 के आजू बाजू आता है, आके यहाँ पे रुकता है, रुक के जैसे ब्रेक करेगा आप वहाँ पे शॉर्ट कर दीजिए। या फिर मान लीजिए थोड़ा और जो सेफ प्लेयर्स है थोड़ी देर रुक के यहाँ पे एक कैंडल क्लोज किया 15 मिनट का और उसके नीचे जैसे निकलेगा आप वहाँ पे शॉर्ट कीजिए। ठीक है, सारे सिनेरियो समझा दिया। फिर से एक बार वीडियो को देख लीजिए, क्योंकि देखिए मैं जितना बोलता जाऊंगा मैं रुकूंगा नहीं, क्योंकि ये ऐसा एक टॉपिक है आपका कभी खत्म नहीं होगा आपका बात है, तो इसलिए मैं शॉर्टकट में समझा रहा हूँ। वीडियो को एक बार देख लीजिए, आप लोग को तो आशा करता हूँ आप लोग को इजीली समझ में आ रहा होगा, फिर भी एक बार कमेंट करके जरूर बताना कि आपको और सिंप्लीफाइड करके चाहिए कि नहीं चाहिए। ठीक है, लेकिन जिस तरह से वीकली हमें मतलब एक दिख रहा है, nifty कभी भी मतलब गिर गिर तो नहीं सकता है। देखिए गिरेगा अभी नहीं, क्योंकि अभी रिटेल टॉप पे सेल कर रहे होंगे दबा के, तो nifty भागेगा, bank nifty भी भागेगा, लेकिन थोड़ा बहुत पॉज ले सकता है और वीक हैंड्स को नीचे फेंक सकता है। मतलब क्या हो सकता है, मानिए गैप डाउन ओपन होकर बाई कर बाइंग प्रेशर आ गया, या फिर मानिए ओपन होते ही एक सेलिंग प्रेशर आया, लोग वहां पे डर के निकल गए, उसके बाद लास्ट में कवर कर दिया। लेकिन जाना इसको ऊपर ही है आने वाले कुछ दिनों के लिए, क्योंकि जब तक रिटेल शॉर्ट करना नहीं बंद करेंगे nifty नीचे नहीं आएगा। nifty तभी, nifty और bank nifty नीचे आएगा जब रिटेल को लगेगा चलो भैया बहुत हो गया शॉर्टिंग, अभी हम लॉन्ग करेंगे। ठीक है, तो ये रहा आज का एनालिसिस। ओ और एक चीज बता देता हूं मैं आप लोगों को कि जो हमने डिस्कस किया था स्टॉक्स के बारे में, जेके लक्ष्मी सीमेंट भागना चालू किया है, जो जो इनको लिए है होल्ड कीजिए। मैं आज कोई स्टॉक नहीं ला रहा हूँ आपको। शारदा कॉर्पोरेशन मैंने आपको ये दिया था शॉर्ट जो ये, तो यहाँ पे 420 के ऊपर दिया था, 420 के ऊपर जो लोग लिए होंगे शायद आप लोगों को थोड़ा बहुत लॉस दिखा रहा होगा। वेट कीजिए, अभी भी पैनिक मत कीजिए, क्योंकि आज ये जो मतलब यहाँ पे रिटेस्ट किया है एकदम ट्रेंड लाइन के सामने से रिटेस्ट किया है, तो हो सकता है कि आने वाला टाइम में आपको फिर से ये एक बार ऊपर की तरफ देखने को मिले। मैं कभी नहीं किया कहा कि मैं हंड्रेड परसेंट राइट हूँ, दस में से सात निकल जाएगा, एक दो शेयर आपको फंसना भी पड़ सकता है। ठीक है, जैसे कि बालकृष्ण दिया था, आप देख सकते हैं बालकृष्ण कहाँ से कहाँ चला गया है। 2003 के ऊपर दिया था, आज देखिए इसने हाई लगा के मार के आया है चार परसेंट का, लगभग लगभग दो हज़ार इकहत्तर। तो देखिए हर एक स्टॉक जैकपॉट तो नहीं होगा, जैसे बालकृष्ण एक हाई मार्केट कैपिटलाइजेशन स्टॉक है तो इसमें मूवमेंट भी उतना नहीं आता है, दस बारह परसेंट नहीं आएगा, आएगा लेकिन तीन चार, अगर आपको लगता है कि आप एक दिन में रिलायंस का दस परसेंट का मूवमेंट पकड़ेंगे तो that is not possible. ठीक है, तो आज के लिए कोई स्टॉक्स नहीं ला रहा हूँ, बस एक अपडेट दिया कि शारदा कॉर्प और बालकृष्णा जो लोग होल्ड कर, जैसे बालकृष्णा का तो टारगेट हो गया, शारदा कॉर्प थोड़ा सा होल्ड कीजिए, जेके लक्ष्मी होल्ड कीजिए, और तो ये सारे रेवाथी वगैरह मैंने तो जो दिया था ये लोग का सारा टारगेट आ गया है। तो जैसे कि हाँ ये वाला स्टॉक में 250 के ऊपर बाई दिया था। अच्छा इसने तो टारगेट भी पाँच परसेंट एक ही दिन में दे दिया था। तो ये सब तो हो गया है। डेल्टा कॉर्प हाँ देखिए, ये देखिए। डेल्टा कॉर्प को आप लोग देख सकते हैं 232 के ऊपर बाई दिया है। आज ही क्लोज किया है, कल देखिए डेल्टा कॉर्प किस तरह का आपको टानने को देखने को मिल सकता है, ठीक है। जैसे ही 235 को इस बार आप निकलेगा वो 232 के ऊपर जिनका बाई हो गया है, वेट कीजिए 235 36 को जैसे निकलेगा आप लोग का टारगेट 200 242 तक आ जाएगा, ठीक है। तो डेल्टा कॉर्प को अपने रडर पे रखिए। चलिए आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, subscribe कीजिए मेरे चैनल को। नीचे मेरा इंस्टाग्राम का हैंडल दिया हुआ है, जाइए वहाँ पे ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम पे भी ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि मुझे लगता है न्यू ईयर से मैं फुल टाइम ट्रेडिंग में आ जाऊंगा, क्योंकि मैं अभी तो थोड़ा ऑफिशियल वर्क में बिजी हूँ। तो फुल टाइम जब करेंगे तब लाइव एनालिसिस करके लाइव ट्रेडिंग किया करूंगा मैं आप लोगों के साथ। तो जुड़ जाइए, वहाँ का सारे लिंक्स में नीचे दे रखा है, ठीक है। और लाइक करना मत भूलिएगा यार, मतलब अच्छा लगता है अगर लाइक या subscribe आता है तो मुझे ये मोटिवेशन मिलता है आप लोगों को फ्री में और ज्ञान देने के लिए, ठीक है। और NISM course एक हफ्ते में आने वाला है। चलिए आज के लिए इतना ही, टेक केयर, बाय बाय।